बारतिय नौसेना द्वारा पाकिस्तानी नेवी को 8 डिसंबर 1971 के दिन किये गए ओपरेशन पाइथन में नश्वर घाउद दिया गया था भारत की कारेवाही में पाकिस्तान को कराची के हमले में तीन अबज डॉलर का भारी नुकसान हुआ था ओपरेशन ट्राइडन के बाद कराची पोर्ट की सुरक्षा में पाकिस्तान ने बढ़ोती की और यहां एर सर्विलांस बढ़ा दी गई थी ओपरेशन ट्राइडन के बाद पाकिस्तानी एर फोर्स ने ओखा हार्बर पर बम फैंके थे पाकिस्तानी एर फोर्स ने मिसाइल बोर्ट के लिए फ्यूलिंग सुई धाएं, एमिनेशन डंप और मिसाइल बोर्ट जेटी को निशान बनाया था पाकिस्तान को सबक सिखाने के लिए भारतिय नौसेना ने 8 डिसमबर और 9 डिसमबर 1971 की शाम को ओपरेशन पाइथन शुरू किया था इस हमले की कारिवाही में राज को 10 बजे के करीब कठिन परिष्थितियों में दो बहुत देशिय फिगेट आई एनस तलवार और आई एनस त्रिशूल के साथ रॉकेट से सुसजित युद्ध जहाज आई एनस विनाश कारिवाही में शामिल हुए थे करांची से दक्षिर में 12 किलोमीटर दूर मनोरा पोर्ट पर पाकिस्तानी पेट्रोल वेसल को भारतिय नौसेना के काफिले ने नश्ट करके दुबा दिया था ओपरेशन ट्राइडेंट में 60 प्रतिशत काम पूरा हुआ था और फ्यूर रिजव को खतम करने का 40 प्रतिशत काम बाकी था वो ओपरेशन पाइथन का मुख्यों देश था रात को ग्यारा बजे के आसपास भारतिय नौसेना के काफिले को 12 नौटिकल माइल दूर जहाज होने की पुष्टी इलेक्टोनिक सरविलांस में हुई थी आई एनेस विनाश द्वारा एक की बाद एक चार एंटिशिप मिस्ताइल फायर की गई थी पहली मिसाइल से कैमारी ओयल फार्म में ओयल टेंक से भारी विस्वोट के साथ आग लगी थी दूसरी मिसाइल ने पनामियन फ्यूल टेंकर एस एफ गल्फ स्टार को डुबा दिया था तीसरी मिसाइल ने पाकिस्तानी नौसेना के फ्लिट टेंकर, PNS डेक का और चौत ही मिसाइल ने बृटिस मर्चंट वैसल हर्माटन को नश्ट किया था आई एनस विनाश की तमाम मिसाइलों का उप्योग हो चुका था और उसी के साथ ही भारतिय नौसेना का काफिला नजदी की भारतिय पोर्ट पर गती से पहुँच गया था ओपरेशन ट्राइडेंट और उसके तीन दिनों के ओपरेशन पाइथन और भारतिय नौसेना के हमले में करांची के फ्यूल और एम्मिनुशन डीपो ध्वस्त कर दिये थे इस हमले में पाकिस्तान को तीन अबज डॉलर का भारी नुकसान हुआ था करांची जोन का 50% फ्यूल हमले में नश्ट कर दिया गया था ओपरेशन ट्राइडेंट और ओपरेशन पाइथन में भारतिय नौसेना को कोई नुकसान नहीं हुआ था पाकिस्तान के हाई कमांड ने भारतिय नौसेना की कारिवाही को देखते हुए अपने युद्ध जहाजों को एमिनिशन कम करने और रात के समय सेलिंग नहीं करने का हुक्म किया जिससे नुकसान को कम कर सकें